हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। सबसे पहले दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, लाइक करने के लिए, शेयर करने के लिए, कमेंट करने के लिए। तो आपने टाइटल तो रीड कर ही लिया है, दोबारा से एक और पेनी स्टॉक लेके आया हूँ। यामिनी इन्वेस्टमेंट कंपनी लिमिटेड एक स्टॉक का नाम है। ये कंपनी कंपनी के आप नाम से आपको पता चल ही रहा होगा कि इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड का काम है। और करंटली स्टॉक ट्रेड कर रहा है इकतीस पैसे के आसपास। वैसे स्टॉक ये मैं इसको बहुत दिनों से ऑब्जर्व कर रहा हूँ सत्ताईस से अट्ठाईस पैसे के आसपास, लेकिन मेरी जो पर्सनली इसमें चॉइस है, मतलब मैं जब जिस प्राइस में इसको बाय करना चाहता हूँ वो है उन्नीस पैसे बीस पैसे। तो मेरे हिसाब से इकतीस पैसे के आसपास भी ये ट्रेड कर रहा है, ठीक है। कल आपको बत्तीस पैसे के आसपास मिल सकता है, तीस पैसे भी कल आपको आराम से मिल जाएगा। तो इकतीस तीस पैसे के आसपास चाहो तो आप इसको एंट्री कर सकते हो। मैं पर्सनली इसमें अगर ये दोबारा नीचे आता है स्टॉक, और मुझे पर्सनली लगता है ये स्टॉक डेफिनेटली नीचे आएगा एक बार, और ये आराम से आपको बीस इक्कीस पैसे दिखाएगा। क्योंकि penny stocks का मैं आपको बतला देना चाहता हूँ, penny stocks जो होते हैं, जो मेरा खुद का मानना है, जो मेरा मैंने अब तक ऑब्जर्वेशन की है, penny stocks ऑलमोस्ट तीन बार हाई टच करते हैं। मतलब ये यामिनी इन्वेस्टमेंट है, इसका अगर आप हाई चेक करोगे, ऑल टाइम हाई क्या इसका है, ऑलमोस्ट वो है फोर्टी पैसे के आसपास इसका ऑल टाइम हाई है। तो ये जो फोर्टी पैसे है ये इसको तीन बार टेस्ट करेगा, डेफिनेटली तीन बार टेस्ट करेगा। तो अभी इसने ये भी एक बार टेस्ट कर चुका है, अब सेकंड टाइम टेस्ट, टेस्ट करने जा रहा है, ठीक है। तो सेकंड टाइम जब टेस्ट करने के बाद नीचे आएगा तो फिर दोबारा से उन्नीस पैसे के आसपास दोबारा ये सपोर्ट लेगा, तो वहीं दोबारा आपको मौका मिलेगा इसको बाय करने का, ठीक है। तो बीस पैसे इक्कीस पैसे भी दोबारा नीचे आएगा, तसल्ली रहना वहाँ पर इसको आप और इसको बाय कर सकती हो। बाकी अगर जिसको बहुत जल्दी है इकतीस पैसे के आसपास भी बाय कर सकता है थोड़ी क्वांटिटी, और थोड़ी क्वांटिटी पच्चीस और तीस पैसे के आसपास, ओ पच्चीस और बीस पैसे के आसपास भी बाय कर लेना। इसके टारगेट भी काफ़ी अच्छे मुझे दिख रहे हैं, चार्ट पैटर्न भी काफ़ी अच्छा है, और इसका P and L and share holding pattern और कंपनी ओवरऑल अगर बात करूँ क्वार्टरली प्रॉफिट में है कंपनी, लेकिन कंपनी की जो रिजल्ट है वो काफ़ी अच्छे है और कंपनी कोई इंसॉल्वेंसी फाइल नहीं कर रही है, मजे वाली बात यही है, ठीक है। तो चार्ट पैटर्न भी बढ़िया है, प्रॉफिट भी बढ़िया है, सब कुछ बढ़िया है। डेफिनेटली आपको अपने राह में इसको रखना चाहिए। मेरे इसमें टारगेट के लिए मैं आपको भी चार्ट में लेके चलूँगा। सबसे पहले मैं आपको समझा देता हूँ उसमें कि इस स्टॉक में मुझे क्या नज़र आ रहा है बुक्स के, के हिसाब से। तो बुक्स के हिसाब से अगर आप देखोगे तो करंट सोलह करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, ज़्यादा बड़ा नहीं है मानता हूँ। करंट प्राइस इकतीस पैसे के आसपास चल रहा है जैसे मैंने आपको बतलाया है। और चालीस पैसे का इसका हाई है और उन्नीस पैसे का इसका लो है। तो यही आप ध्यान रखना कि PENNY STOCKS में हाई और लो, जो ईयरली हाई होता है और जो लो होता है वो बहुत बड़ा फैक्टर होता है किसी स्टॉक के लिए PENNY STOCKS में। तो हाई एक रेजिस्टेंस होता है और जो लो होता है वो सपोर्ट होता है। तो हमेशा आप लो के आसपास बिड डालिए, बीस इक्कीस पैसे के आसपास आपको मिल जाएगा, वहाँ बाई कीजिए और हमेशा हाई में आप सेल कीजिए चालीस पचास पैसे के आसपास। तो हमारी ये सिंपल स्ट्रेटजी इसमें रहेगी। अभी आप चाहो तो तीस पैसे इकतीस पैसे में बाय कर सकते हो। शायद मैं कल थोड़ी क्वांटिटी बाय करूँ अगर मुझे मिलता है। बाकी मैं पच्चीस और बाईस पैसे आने का वेट करूँगा, वो आने में तीन महीना भी लग सकता है। PENNY STOCKS है, लग सकता है तीन महीने, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है। बाकी आगे लेके चलता हूँ। तो आगे अगर आप देखोगे दोस्तों तो कंपनी, कंपनी एक अच्छी बात है कि कंपनी एक डेट फ्री कंपनी है, ठीक है। देख सकते हो कि कंपनी डेट फ्री है, राइट। तो ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। एक अच्छी बात है कंपनी के लिए कि तीस पैसे के आसपास है, प्रॉफिटेबल है, चार्ट पैटर्न बढ़िया दिखा रहा है, कंपनी डेट फ्री है, कंपनी में कोई कर्जा नहीं है। बहुत बढ़िया बात है कि कंपनी में कोई कर्जा नहीं है। कोई बड़े बड़े स्टॉक्स आप देख लीजिए, और जो बहुत बड़े बड़े स्टॉक्स है, टॉप निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक्स, ब्लू चिप्स कंपनी, वो भी कंपनियां अभी तक कर्जा मुक्त नहीं हो पाई है, ठीक है। उनमें हज़ारों करोड़ों का कर्जा होता है, लेकिन ये कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है। तो एक बड़ी बात है इस कंपनी के लिए कि छोटा सा स्टॉक है तीस पैसे का और एक डेट फ्री कंपनी है, और अभी इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड इसका काम है। तो डेफिनेटली आप इसको रडार में रखिए, फ्यूचर में आपको बेनिफिट दे सकता है। बाकी अगर बात करूँ उसके प्रॉफिट एंड लॉस की, तो मैं आपको उसके पी एंड एल दिखा देता हूँ। Direct quarterly P and L ना दिखाते हुए मैं आपको ईयरली पी एंड एल दिखाता हूँ, उसमें आपको काफ़ी मज़ा आएगा। तो आपको ये देख सकते हो, मैंने ये पी एंड एल खोल दिया है, ठीक है, ईयरली का है ये। तो उन्नीस दो हज़ार बीस आपको दिख रहा होगा ऊपर। तो मैं आपको नीचे लेके चलता हूँ सीधा नेट प्रॉफिट में। तो दोस्तों देखिए, लास्ट दो क्वार्टर में इसको ऑलमोस्ट मार्च 2019 में इसको ऑलमोस्ट प्रॉफिट हुआ है उन्नीस लाख के आसपास का। और ये देख सकते हो मार्च 2020, एक साल के बाद ही इसको प्रॉफिट हुआ है बीस लाख का, ठीक है। तो डेफिनेटली जो ये क्वार्टर है एफ आई ट्वेंटी वन, इस क्वार्टर में भी इसको प्रॉफिट हो सकता है। या प्रॉफिट मान लीजिए अगर इसको तीस लाख के आसपास भी होता है तो डेफिनेटली इसके जो प्राइस में वो इम्पैक्ट पड़ने वाला है, और तो प्रॉफिट होगा वो नेट प्रॉफिट होगा, ठीक है, नेट प्रॉफिट होगा। तो डेफिनेटली स्टॉक आगे फ्यूचर में अच्छा काम कर सकता है, क्योंकि कंपनी में डेट नहीं है और कंपनी डायरेक्टली प्रॉफिट शो करेगी, और डेफिनेटली ये इसके प्राइस में इम्पैक्ट पड़ेगा, उसका प्राइस रॉकेट हो सकता है, ठीक है। तो रॉकेट हो सकता है। और मेरे हिसाब से उसके टारगेट मुझे निकल के आते हैं वो एक रुपये के आसपास का पहला टारगेट है, फिर दो रुपये के आसपास का टारगेट है। वो चार्ट में दिखाऊंगा कि वो टारगेट कैसे निकाल निकालता हूँ मैं, तो एक बार चार्ट में देख लेना कि मैं टारगेट कैसे फ्लॉट करता हूँ वो, ठीक है। बाय सेल का तो आपको पता चलेगा कि बाय किसमें करना है, इकतीस पैसे में कल अगर मौका मिलता है बाय कर लो। बाकी अगर फ्यूचर में आपको कभी भी पच्चीस पैसे या बाईस पैसे मिलता है ये स्टॉक, आंखें बंद करके बाय कर लेना, काफ़ी अच्छा PENNY STOCK ही हो सकता है, ठीक है।
और स्ट्रैटेजी आप सबको पता ही है हमारी स्ट्रैटेजी क्या रहती है PENNY STOCKS में। आपको हमेशा वन एक्स की रिटर्न प्रॉफिट बुक करना होता है। वन एक्स मतलब हंड्रेड परसेंट का आपको पहले प्रॉफिट बुक करना होता है। मान लीजिए अगर आपने तीस पैसे में एवरेज करा तो साठ पैसे में आप पहले या बासठ पैसे में पैसे पैसे में आप प्रॉफिट बुकिंग करोगे, ठीक है। उसके बाद बासठ पैसे में जब प्रॉफिट बुकिंग आप कर लोगे, उसके बाद हम क्या करेंगे, हम जो हमारी जो प्रॉफिट होगा, मतलब हमारी जो इन्वेस्टमेंट कैपिटल होगी, हम उसको विड्रॉ कर लेंगे, बाकी का प्रॉफिट हम मार्केट में रहने देंगे। तो इस प्रकार से हम इसमें करते हैं। और बात करता हूँ उसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न आप देख सकते हो सत्रह परसेंट के आसपास प्रमोटर्स को होल्ड कर रहे हैं। इतना खास ये पैटर्न नहीं है, ठीक है, लेकिन ये है कि चल जाएगा। कंपनी मतलब कंपनी इंसॉल्वेंसी फाइल नहीं कर रही है तो एटलीस्ट ये कंपनी दो या तीन साल तक तो मुझे लगता है कि अभी काम करेगी। और काम करेगी तो हमारा जो तीस पैसे का प्राइस होगा या पच्चीस पैसे की कॉस्ट होगी, डेफिनेटली वो हमें प्रॉफिटेबल देके जा सकती है, कोई इसमें क्वेश्चन मार्क नहीं है। क्योंकि भाई सत्रह परसेंट की प्रमोटर की होल्डिंग है तो इनको भी तो इनको इनको भी तो आउट होना पड़ेगा ना, मतलब इनको भी अपनी होल्डिंग बेचनी पड़ेगी। तो बेचने के लिए पहले स्टॉक को ऊपर भगाएंगे, तो हमको वहीं अपॉर्चुनिटी में हाथ धोने हैं, ठीक है, बहती गंगा में हाथ धोना है। जब स्टॉक नीचे है बाय कर लो, जैसे पचास साठ पैसे जाएगा प्रॉफिट बुक करेंगे हंड्रेड परसेंट ही, उसके बाद वेट करेंगे हमारे टारगेट के लिए जो मैंने आपको बोले एक रुपये दो रुपये के लिए। अब वो कैसे मैं निकालता हूँ चार्ट में, टारगेट थोड़े बड़े भी है इसके, दो रुपये से, से बड़े भी टारगेट है, लेकिन उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, चार्ट में जाकर देखना पड़ेगा कि वो चार्ट क्या है। तो चार्ट में लेके चलता हूँ आपको डायरेक्ट। और एक चीज़ बोलूँगा, बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन आए थे, सर हम इन PENNY STOCKS को बाय नहीं कर पाते हैं, ठीक है, हम इन स्टॉक PENNY STOCK को बाय नहीं कर पाते हैं जीरोधा में। तो उसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो बना दिया कि आप PENNY STOCK को कैसे बाय कर सकते हो जीरोधा में, तो वो जो उसका वीडियो देख लेना, उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, ठीक है। उसके लिए आपको T O T P start करना पड़ता है जीरोधा में, तो उसका मैंने अलग से एक प्रॉपर वीडियो बना दिया कि आप कैसे इसको बाय कर पाओगे जीरोधा में। तो उस वीडियो को देख लेना जिनको कन्फ्यूज़न है कि हम PENNY STOCK को बाय नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो भाई देखो, अंत में बोलूँगा इसकी बुक्स अच्छी है, प्राइस रीज़नेबल है, चार्ट पैटर्न बढ़िया लग रहा है, कंपनी प्रॉफिटेबल है, कंपनी में डेट नहीं है, डेफिनेटली आप इसको बाय करके चल सकते हो। और कंपनी का काम इन्वेस्टमेंट का काम है, तो अगर इन्वेस्टमेंट का काम है तो आपको पता है कि आने वाले वक्त में हर कोई इन्वेस्टमेंट करेगा। क्यों? क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से सब लोग एक सेकंड अर्निंग के तरफ ध्यान दे रहे हैं। तो सेकंड अर्निंग लोगों की क्या हो सकती है, जॉब के साथ एक ही चीज़ हो सकती है, या वो डायरेक्ट सेलिंग करे, ठीक है, नेटवर्क मार्केटिंग ज्वाइन करे, या वो stock market करे। stock market में वो दो तरीके से कर सकते हैं, एक करेंगे वो investing और एक trading। trading में तो तुम्हें पता ही है सब आ, सबका हाथ फेल है, 95% ट्रेडर फेल होते हैं, लेकिन investing में थोड़ा बहुत वो कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से वो वो पैसा investing में ही लगाएंगे। अंत में मतलब अगर पैसा आएगा investing में तो कहाँ आएगा, तो ये छोटी छोटी जो कंपनीज़ है यही इनको टेक ओवर करेगी क्लाइंट्स को। छोट business फ्यूचर ब्राइट है मेरे हिसाब से, ठीक है। डेफिनेटली आप इसमें बैट लगा सकते हो। अब मैं आगे लेके चलता हूँ उसके चार्ट पैटर्न में। चार्ट पैटर्न देख लेते हैं कैसा है एक बार, फिर हम आगे बात करेंगे। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ से समझा देता हूँ कि स्टॉक का चार्ट हमें क्या बतला रहा है, हमारे टारगेट क्या रहेगा। और एक बात और बताना चाहता हूँ, थोड़ा लॉजिकल बात रहेगी ये। एक बात को ध्यान रखना, जो भी penny stocks होते हैं वो हमेशा न्यूज़ के बेसिस पे नीचे गिरते हैं। अगर आप ध्यान दोगे, ये स्टॉक साठ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था और एक कोई न्यूज़ आई होगी मार्केट में, इसके खिलाफ कुछ न्यूज़ आई होगी, और जैसे न्यूज़ आई ये स्टॉक देख सकते हो अचानक से नीचे धड़ाम हो गया। और करंटली देख सकते हो ऑलमोस्ट 2018 से लेकर 2020 तक एक टाइट रेंज के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो दोस्तों मेरा जो ये एक तरह का पैटर्न आप बोल सकते हो, इस तरीके से मैं स्टॉक को सिलेक्शन करता हूँ, कैसे ढूंढता हूँ, ठीक है, कि मैं ये देखता हूँ कि स्टॉक में कोई न्यूज़ आई है, फिर वो नीचे गिरा धड़ाम, उसके बाद उसने एक टाइट रेंज में ट्रेड किया हो, जैसे ये है, ठीक है, टाइट रेंज में ट्रेड किया हो, उसके बाद मैं उसको सिलेक्ट करता हूँ अपने बाई के लिए। अगर मैं आपको छोटा टाइम फ्रेम इसको दिखाता हूँ वन ईयर में, तो आपको आसानी से समझ आएगा। तो अगर आप देखोगे ये स्टॉक ये 20 पैसे के आसपास से ट्रेड किया है छोटे टाइम फ्रेम में, देख सकते हैं छोटे टाइम फ्रेम में इसने 20 पैसे के आसपास यहाँ ट्रेड किया है। तो यही जो 20 पैसा और 25 पैसा है ये इसका एक सपोर्ट एरिया है। तो यहाँ पर डेफिनेटली जब भी आपको अगर मिलता है तो आप आंखें बंद करके इसको बाय कर सकते हो 22 से लेके 25 पैसे तक, ठीक है। ये एरिया आपका एक सपोर्ट एरिया है। अब बात करते हैं टारगेट की। तो दोस्तों टारगेट मैं आपको दिखा देता हूँ चार्ट के माध्यम से ही, इसी में ही। तो अगर आप टारगेट की बात करते हैं दोस्तों, देखिए जब स्टॉक नीचे गिरा था तो गिरा था तो इसमें एक रेजिस्टेंस एरिया आपको दिख रहा होगा। वो रेजिस्टेंस एरिया इसका था एक, एक रुपये से लेके दो रुपये। जैसे ही स्टॉक एक से रुपये या दो रुपये के बीच में ये अपना इस प्राइस के ऊपर क्लोज करता है एक अच्छा खासा वॉल्यूम के साथ, ठीक है, ये क्लोज कर देता है, ब्रीच कर देता है, एक क्लोजिंग हो जाती है। तो डेफिनेटली फिर हमें जो नेक्स्ट टारगेट देखने को मिल सकते हैं चार्ट के अकॉर्डिंग क्या निकल के आते हैं, देख सकते हो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। ये जो रेजिस्टेंस एरिया है छोटा सा, 19 जनवरी 2018 को एक, एक छः रुपये अड़सठ पैसे के आसपास का हाई बना था। तो ये हमारा एक सेकंड टारगेट होगा टी टू। जब ये प्राइस स्टॉक एक रुपये और दो रुपये के ऊपर प्रॉपर क्लोजिंग कर देगा तो हमारा जो सेकंड टारगेट रहेगा वो निकल के आता है छः रुपये या साढ़े छः रुपये के आसपास। और अगर ये स्टॉक छः रुपये साढ़े छः रुपये ब्रीच कर देता है वॉल्यूम के साथ, तो हमारा जो नेक्स्ट टारगेट रहेगा वो आता है ये बीस रुपये के आसपास। तो हमारा जो टी थ्री हो गया वो हो गया बीस रुपये और टी टू हमारा हो गया छः रुपये, ठीक है। तो हमारा जो टी वन है इसमें पहला टारगेट हुआ एक या दो रुपये, एक रुपया मान लीजिए, जब दो एक रुपये डेढ़ रुपये के ऊपर क्लोज करेगा प्रॉपर तो हमारा सेकंड टारगेट रहेगा छः रुपये और जो तीसरा टारगेट है वो है बीस रुपये, ठीक है। अब मैं आपको अब, अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे यार कि ये तो हवा में बातें कर रहा है कि यार ये तो ऐसी हवा में टारगेट दे देता है, मतलब क्या लॉजिक है ये कि स्टॉक नीचे गिरा तो ऊपर जा सकता है। मैं आपको लॉजिक समझाता हूँ। एक स्टॉक होगा tanla सोल्यूशन, जैसे आपको पता है, वो स्टॉक दो रुपये से लेके पाँच सौ रुपये आज ट्रेड कर रहा है। तो वो स्टॉक कैसे ट्रेड कर रहा है मैं आपको अब समझा देता हूँ। अब ये स्टॉक भी आप थोड़ा इसका मैं ऑल टाइम लो का इसका ऑल टाइम चार्ट खोलूँगा। अब इसका चार्ट भी आप थोड़ा ढंग से देखो, तो इसका चार्ट भी बिल्कुल वही सेम पैटर्न बना रहा है जिस पैटर्न को मैं फाइंड आउट करता हूँ छोटे स्टॉक्स में। देखो ये स्टॉक नीचे गिरा, गिरा होगा तो किसी न्यूज़ की वजह से गिरा होगा, गिरा और इसके बाद इसने दो रुपये के आसपास का लो लगाया, ठीक है। और दो रुपये लग, लो लगाने के बाद ये एक टाइट रेंज में चले गया 2011 से लेकर 2015 तक, ऑलमोस्ट चार से पाँच साल। और जैसे ही इसने आप बोल सकते हो अपना रजिस्टेंस फेस किया, ये ग्यारह रुपये के आसपास इसका एक रजिस्टेंस था। जैसे इसने ग्यारह रुपये रजिस्टेंस के ऊपर क्लोजिंग करी, क्लोजिंग करते ही इसका जो नेक्स्ट टारगेट बनता था वो था पचास रुपये के आसपास। और जैसे इसने पचास रुपये के ऊपर क्लोजिंग करी, ये स्टॉक अपना देख सकते हो ऑल टाइम हाई में ट्रेड कर रहा है। ये जैसे इसके ऊपर इसने क्लोजिंग करी, ये स्टॉक हवा हो गया, हवा हो गया के देख सकते हो आज ये ट्रेड कर रहा है पाँच सौ रुपये, ठीक है। अब आप इसको बात को समझो, मैंने लास्ट वीडियो में बताया था आपको, स्टॉक जिस तरीके से नीचे गिरेगा उस तरीके से ऊपर चढ़ेगा। तो ये देख सकते हो कि गिरने का तरीका बहुत फास्ट था और चढ़ने का, ऊपर चढ़ने का तरीका भी बहुत फास्ट था, ठीक है। तो इस बात को समझो, जिस तरीके से स्टॉक नीचे आएगा उस तरफ से ऊपर भी भागेगा। आप सेम चार्ट देख सकते हो निफ्टी का, कोविड के वजह से नीचे गिरा, एकदम से मार्केट नीचे आई और एकदम से ही रिकवरी आ गई, ठीक है। तो इसको आप बोल सकते हो वी सेव रिकवरी, लेकिन उसको टाइम लगा। गिरा तो मार्केट एक महीने के अंदर था, लेकिन उसको रिकवरी होने में चार, तीन से चार महीना लग गया निफ्टी को। और सेम स्टॉक को देख सकते हो, गिर, गिरा तो मात्र एक साल दो साल के अंदर होगा, लेकिन इसको रिकवर करने में दस साल लग गया, ठीक है। तो ये एक सिंपल एग्जांपल था tanla का। इसी पैटर्न को मैं ढूंढता हूँ और इसी पैटर्न में ट्रेड करता हूँ। इसी वजह से मुझे लग रहा है कि जो मैंने स्टॉक आपको बोला है यामिनी इन्वेस्टमेंट, डेफिनेटली वो एक बेट बन सकता है। अच्छा, आप इसको बाय करके चल सकते हो तो इकतीस पैसे के आसपास। अगर आपको फ्यूचर में कभी भी ये पच्चीस पैसे मिलता है, बाईस पैसे मिलता है, लपक लेना, उन्नीस पैसे भी मिले लपक लेना, डेफिनेटली आपको अच्छी रिटर्न दिखा सकता है, ठीक है। आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो दोस्तों के साथ शेयर करो, लाइक करो, ग्रुप्स में शेयर करो, व्हाट्सएप में शेयर करो, फेसबुक में शेयर करो, कमेंट करो जो भी आपके क्वेश्चंस हैं। डेफिनेटली मैं नेक्स्ट में ले लूँगा आपके जो भी क्वेश्चन हो गया, रिप्लाई कर दूँगा आपको, ठीक है। और वीडियो में लाइक तो पक्का करके जाना। Bye bye.